नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, इस वीडियो में अलग-अलग जिलों से आउटसोर्सिंग कर्मचारियों से जुड़ी खबरें, कच्चे कर्मचारियों से जुड़ी खबरें लेकर आए हैं। देख लीजिए किस जिले से क्या खबर आ रही है। पाँच छः जिलों से अलग-अलग तरह की खबरें हैं। देखिए, सबसे पहले लेते हैं कैथल जिले को, ठीक है। यहाँ पर देखिए पैंसठ कर्मियों को मिलेगा रोजगार। अब जो कैथल, अ, नप है, ठीक है, सफाई कर्मचारी की वो भर्ती करेगा पैंसठ नगरपालिका, क्योंकि अभी जो स्वच्छता सर्वेक्षण आया था हरियाणा का, उसमें कैथल है जो पिछड़ गया था सर्व-, स्वच्छता रैंक में, ठीक है। तीन सौ चार उसका नंबर है, रैंक मिला था उसको। इसी के कारण अब रात की सफाई शुरू करने जा रहा है। इससे पहले भी सफाई होती थी वैसे, लेकिन वो किसी कारण से ठेकेदार या कर्मियों की आपस की मतलब न बनने की वजह से उसको कैंसिल कर दिया गया था टेंडर को। लेकिन अब दोबारा से रात की सफाई शुरू करने के लिए पैंसठ कर्मचारियों की ज़रूरत पड़ेगी और उन पैंसठ कर्मचारियों की ज़रूरत एक दो दिन के अंदर ही टेंडर को निकाल कर पूरा किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि पिछड़, पिछड़ने के बाद सर्व-, स्वच्छता सर्वेक्षण में पिछड़ने के बाद नगर परिषद प्रशासन सफाई व्यवस्था को बेहतर बनाने का प्रयास कर रहा है। शहर में फिर से रात्रि सफाई व्यवस्था आरंभ की जाएगी। इसके लिए करीब पैंसठ कर्मचारी तैनात होंगे और करीब पचास लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। बताया जा रहा है कि शुरुआत में तीन से चार महीने का ही टेंडर दिया जाएगा, उसके बाद काम के अनुसार आगामी निर्णय लिया जाएगा। रात की सफाई से फायदा यह होगा कि बाजारों में मुख्य मार्गों पर फैले कचरे को उठा लिया जाएगा। रात को बाजारों में भीड़ भाड़ वाली हिस्सों से अधिक ध्यान दिया जाएगा। रात को बाजार बंद होंगे तो भीड़ में सफाई मतलब जो है भीड़ वाली जगह पर सफाई आसानी से हो जाएगी। ये जो टेंडर है आगामी एक दो दिन के अंदर ही वर्किंग डे में टेंडर प्रारंभिक आरंभ कर दी जाएगी प्रक्रिया है जो, ठीक है। दिसंबर माह में काम शुरू हो सकता है। तो ये मान लीजिए आज अट्ठाईस तारीख के करीब है, ठीक है, तो एक दो दिन के अंदर अंदर ये टेंडर जारी करके और दिसंबर माह में काम भी शुरू करने का मतलब तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले भी ये चीज़ें होती थी जैसे कि मैंने बताया, लेकिन किसी चीज़ आपसी विवाद की वजह से इनको कैंसिल कर दिया गया था। तो पैंसठ नए कर्मचारियों को मतलब लेने की तैयारी में है, ठीक है, नगर परिषद कैथल, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले ये लेते हैं एजुसेट चौकीदार जो चार माह से नहीं मिला मानदेय। सरकार कर्मचारियों को लगा तो लेती है, न तो उनकी समय पर हाजिरी लगवाती कहीं पर, मत बहुत सारी जगह तो ऐसी है जहाँ पर रजिस्टर तक नहीं होते उनकी हाजिरी के लिए, नहीं उनकी कोई काउंटिंग होती है, गिनती हो रही है भाई कहाँ पर कोई कर्मचारी हमने लगा भी रखा है। यहाँ पर देख सकते हो ये खबर आ रही है यमुनानगर से, एजुसेट चौकीदारों को चार माह से नहीं मिला है मानदेय। हरियाणा राज्य चतुर्थ श्रेणी सर, सरकारी कर्मचारी यूनियन डीईओ से मिली जिले में 302 चौकीदार व 25 मई 2007 से दे रहे हैं सेवा। तो देख लीजिए, इतने साल से सेवा देने के बावजूद भी ये हाल है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस माह त्यौहार भी ब्याज पर पैसे लेकर मनाए गए हैं। प्रदेश में चार हज़ार इकहत्तर व जिले में 302 चौकीदार सेवाएं दे रहे हैं, यानी कि पूरे हरियाणा में चार हज़ार इकहत्तर चौकीदार हैं, कम नहीं है। ठीक है, मानदेय जारी करने की मांग को लेकर हरियाणा राज्य चतुर्थ श्रेणी सरकारी कर्मचारी यूनियन ने जिला प्रधान मोहन लाल के नेतृत्व में डीईओ रामदिया गागट से मिली। उन्होंने मानदेय जल्द खाते में डाल जाने का डाले जाने का आश्वासन दिया है। ठीक है, सबसे पहली बात मैं बता दूं कि बहुत सारे कर्मचारी, जैसे अभी यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, पंद्रह बीस व्यक्ति हो सकते हैं। ये जो खबर है वो लोकल लेवल पर दब कर रह जाती है, ये नेशनल लेवल के पेज पर नहीं आती किसी भी न्यूज़पेपर में। ये आपकी आएगी जैसे ये कैथल यमुनानगर भास्कर में, ठीक है, तो यमुनानगर भास्कर में वहीं दब कर रह जाएगी। अगर आप लोगों को सच में समाधान चाहिए तो जो अपने अधिकारी हैं उनको तो शिकायत दीजिए, साथ में आप अपने विभाग के मंत्री से भी संपर्क कीजिए। सभी चार हज़ार से ज़्यादा व्यक्ति, अगर चार हज़ार इकहत्तर व्यक्ति अगर किसी मंत्री के दरवाजे पर जाकर इकट्ठा होंगे तो उसको पता चलेगा क्या परेशानी चल रही है और आपकी समस्या का समाधान जरूर होगा। तो यहाँ तक ना रुकें, जब इतने इतने दिन हो जाते हैं सैलरी मिले हुए, तो आपका फ़र्ज़ है जो बनता है कि आप कम से कम, देखिए अगर वो ध्यान नहीं दे रहे तो आपको ध्यान दिलाने का आपका फ़र्ज़ बनता है। ठीक है, आप उनको ध्यान दिलाओ तो आप अपने मंत्री से मिलिए, अपने विभाग के मंत्री से, ज़रूर आप लोगों का समाधान होगा। ऐसे ऐसे जो है अलग अलग विभागों में परेशानियां चलती ही रहती हैं। ठीक है, इसलिए कोई गौर नहीं करता है, अफसरों की समय पर जो है सैलरी आ जाती है, उनको कोई मतलब ऐसा नहीं रहता है। तो अपने विभागों के मंत्रियों से मिलिए, वैसे सिर्फ आश्वासन देकर रह जाते हैं ऐसे अफसर। देखिए, चौकीदारों के लिए मुख्यालय से बजट नहीं आया था, जिला शिक्षा विभाग की ओर से मुख्यालय से बजट मांगा गया है, बजट आते ही उनका मानदेय जारी कर दिया जाएगा। अब कितने दिन से बजट मांग रहे हैं, कब आएगा कब नहीं, उसका अभी तक कोई भरोसा नहीं है। मांग लिया, चिट्ठी लिख दी है, फॉर्मेलिटी पूरी हो गई है। ठीक है, तो दोस्तों एक साथ मिलकर अपने हाई लेवल तक जाइए, आपकी समस्या का समाधान जरूर होगा। उसके बाद देखिए, ये है मांगों को लेकर चतुर्थ श्रेणी पुलिस विभाग के कर्मियों ने चर्चा की। तो ये फतेहाबाद भास्कर में खबर है। वरिष्ठता के आधार पर कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की मांग। ये मांग तो हमेशा से रही है, लेकिन मेरे ख्याल से ये तो शायद किसी डिपार्टमेंट में काफ़ी सालों से पूरी नहीं हुई है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि वरिष्ठता के आधार पर जो है अपनी मांग, मतलब सैलरी भी बढ़ाने की बात बोली गई है और साथ में पक्का करने की मांग भी बोली गई है। अब बहुत सारे साथियों के कमेंट आते हैं, आप उनको आपत्ति भी होती है रेगुलर न करने की, क्योंकि बहुत सारे साथी ऐसे लगे भी होते हैं भाई, इसमें कोई दो राय नहीं है।
कि जिनकी क्वालिफिकेशन वगैरह पूरी नहीं होती है, लेकिन वो उस पोस्ट पर काम कर रहे होते हैं, लेकिन साथ में उनको काम करते हुए अपनी क्वालिफिकेशन भी पूरी कर लेनी चाहिए। भविष्य में उनको हो सकता है किसी प्रकार का सरकार अगर लाभ दे तो ठीक है। तो ये पुलिस महकमे में लगे कर्म कच्चे जो कर्मचारी हैं उन्होंने अपनी मांगे उठाई है, ठीक है, क्योंकि सैलरी की परेशानी तो हर जगह ही रहती है और पक्का करने की मांग तो हमेशा से बनी रहती है। सरकार अगर एक साथी ने कमेंट पूछा था कमेंट में कि क्या कच्चे कर्मचारियों को कभी पक्का किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है अगर सरकार की मंशा हो तो। बहुत सारे जिल राज्यों में, जैसे आपके पड़ोस पड़ोसी पंजाब में ही किया गया, कुछ मतलब ये शायद एक महीना भी नहीं हुआ है, वो तभी नोटिफिकेशन जारी किया था उनको पक्का करने का, ठीक है। और इससे पहले हरियाणा में भी शायद आ, मतलब एक बिल लाकर उनको पक्का करने का काम किया गया था, ठीक है। लेकिन वो हरियाणा में अभी इस सेशन के दौरान तो नहीं हुआ, काफ़ी साल हो गए हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर है ये खबर है चरखी दादरी से ट्यूबवेल ऑपरेटर, ठीक है। ट्यूबवेल ऑपरेटरों को तीस तक बहाल नहीं किया तो एक से शुरू होगा आंदोलन। अब एक से शुरू होगा आंदोलन आंदोलन मैंने ये खबर पढ़ी वीडियो बनाने से पहले, तो सबसे बड़े दुख की बात मुझे ये लगी यहाँ पर, जो मैं आपको बताऊं, विभाग में अनुबंधित कर्मी मात्र चार हजार के मानदेय पर अपनी आजीविका चला रहे हैं। कौन ऐसा व्यक्ति है जो आज के समय में चार हज़ार रुपये में काम कर रहा है? सरकार वैसे तो पता नहीं कितने नियम बनाती है, ठीक है, पक्के करना एक अलग बात है, समय पर सैलरी देना एक अलग बात है, लेकिन मात्र चार हज़ार रुपये और वो भी समय पर नहीं। अरे इससे अच्छा तो वो सक्षम युवा हैं जिनको काम मिलने पर छः हज़ार और भत्ता जोड़कर उनको साढ़े सात हज़ार या फिर नौ हज़ार रुपये तो मिल जाते हैं, हाँ, मात्र सौ घंटे उनको काम करना पड़ता है। तो बड़े शर्म की बात है, सरकार के आंखें मतलब बंद हुई पड़ी हैं कि चार हज़ार रुपये महीना में कौन आज के समय में इस महंगाई में काम कर रहा है। सरकार पता नहीं क्या कर रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जन स्वास्थ्य विभाग ने छियासठ पार्ट टाइम ट्यूबवेल ऑपरेटरों को बिना नोटिस दिए हटा दिया गया था। तो कोई वैल्यू ही नहीं समझती है सरकार, तो सैलरी कैसे देगी, कब देगी? बिना नोटिस के ऐसे ही हटा दिया जाता है, कोई मतलब नहीं, कोई रीजन नहीं दिया जाता। हम्म, इधर देखिए, प्रदेश सरकार एक तरफ तो बड़ी बड़ी नौकरियों में भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रही है, जबकि दूसरी तरफ कच्चे स्तर पर नामात्र के वेतन पर कार्यरत कर्मियों को हटाकर उनका आर्थिक और मानसिक शोषण कर रही है। तो ये ऐसी परेशानी सभी विभागों में कच्चे कर्मचारियों के साथ चल रही है। अपनी आवाज़ लगातार उठाते रहिए, हो सकता है कभी ना कभी आपकी तरफ भी ध्यान दिया जाए, कम से कम चुनाव टाइम में तो दिया ही जा सकता है। इसके बाद देखिए, एक यहाँ पर देख लीजिए, प्रदेश में स्वास्थ्य कर्मी नौ दिसंबर को पंचकुला में करेंगे अनशन। पानीपत से ये खबर है।
जब कर्मचारी कोरोना की लहर में काम कर रहे थे लगातार, उस समय यहाँ पर देखिए क्या क्या उसी दौरान विभाग के अधिकारी एमपीएचडब्ल्यू और एमपीएचएस कैडर के करीब 1500 पदों को समाप्त करने का ड्राफ्ट तैयार कर रहे थे। तो आप सोच सकते हो ज़रूरत पूरी, काम खत्म, भागिए। मतलब इस तरह से यूज एंड थ्रो वाली जो है पॉलिसी अपनाई जा रही है। घर कैसे चलेंगे लोगों की, इसे कोई किसी को कोई मतलब नहीं है। ये जो सरकारी विभाग बेचे जा रहे हैं उसका ये एक छोटा सा उदाहरण है कि आने वाले समय में क्या हालात होने वाले हैं। ठेकेदार समय पर कर्मचारियों को सैलरी नहीं देंगे, छोटे छोटे एजेंसियां जो सरकार बना रही है वो समय पर सैलरी नहीं देंगे, सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, हमारे पास काम नहीं कर रहे हैं, आपस में ही उलझे रहेंगे, लोगों को समय ही नहीं होगा किसी की तरफ कुछ देखने का। तो 1500 जो पद है उनको ड्राफ्ट तैयार कर दिया गया है ख़त्म करने का, 1500 पदों को ख़त्म करने का। समाप्त किए गए पदों की बहाली और अन्य मांगों को लेकर प्रदेश के स्वास्थ्य कर्मी आगामी 9 दिसंबर को स्वास्थ्य महानिदेशक के पंचकुला स्थित कार्यालय में के समक्ष अनशन कर रोष प्रकट करेंगे। स्वास्थ्य सुपरवाइजर संघ जिला हिसार के संयोजक शुभाराम शुभराम ने बताया कि आगामी 9 दिसंबर को महानिदेशक कार्यालय में समक्ष प्रस्तावित अनशन कार्यक्रम की तैयारियों को लेकर रणनीति बनाई गई है। कर्मचारी नेताओं ने बताया कि एमपीएचडब्ल्यू के 333, एमपीएचएस के एक सौ अठहत्तर, एसएमआई के 45 और असिस्टेंट यूनिट ऑफिसर के 26 पदों समेत विभाग के करीब 1500 पदों को समाप्त कर दिया गया है। तो ज़रूरत ख़त्म है तो पद ही ख़त्म कर दिए गए हैं, ज़रूरत पड़ी तो पद बना दिए गए, तो ये हालात हो चुके हैं। और यहाँ पर आप देख लीजिए, ये भी बड़े कमाल की खबर है, मतलब अचंभित करने वाली चीज़ें हैं कि 25 अप्रैल 17 अगस्त 2020 को कर्मचारियों की कुछ जायज़ मांगों को के ऊपर सहमति हुई थी, यानी कि मांग रखी थी। मैं जो आप लोगों को इसमें ये बताना जा रहा था, चाह रहा हूँ, यह उप, ये उपस्थित अग्निशमन सेवा के राज्य प्रेस प्रवक्ता गुलशन भारद्वाज ने बताया कि सरकार 20 वर्षों से, आप समझ सकते हो पूरा जीवन अपना जवानी दे दी है विभाग को, 20 वर्षों से फायर ब्रिगेड में जोखिम भरा कार्य कर रहे पेरोल व आउटसोर्सिंग दमकल कर्मचारियों को नियमित करने की बजाय उनके विभाग को राजस्व विभाग के अधीन करके उनके रोजगार को खत्म करने की तैयारी लगी हुई है, जिनको हम बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन अगर उनके विभाग को वापस निकाय विभाग में नहीं भेजा गया तो दिसंबर में मंत्रियों, सांसदों, एमएलए के आवासों पर बड़े विरोध प्रदर्शन किए जाएंगे। अगर फिर भी सरकार कोई सुनवाई नहीं करती है तो 9 जनवरी 2022 को मुख्यमंत्री के विधानसभा क्षेत्र करनाल में कर्मचारियों की रैली बुलाकर वहीं से अनिश्चित हड़ताल की घोषणा की जाएगी। तो 20 वर्षों से जो कर्मचारी काम कर रहा है अब वो कहाँ जाएगा, तो ये सोचने वाली बात है। सरकार को कम से कम एक अच्छी पॉलिसी के तहत सारी चीज़ों का समाधान करना चाहिए। तो जहाँ से देखें समस्याएं, समस्याएं और समस्याएं हैं कच्चे कर्मचारियों के साथ, तो एकता बनाए रखिए ताकि आप लोगों की समस्याएं कभी ना कभी कैसे ना कैसे करके दूर हो सकें। तो ये थी अलग अलग विभागों से, अलग अलग ज़िलों से आउटसोर्सिंग कर्मचारियों की खबरें अगर आप भी चाहते हैं समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.